Sunny Deol की चुप ने box office पर कमाल कर दिया। इस फिल्म ने रिलीज होते ही box office पर रिकॉर्ड बना दिया है। Sunny Deol की चुप को रिव्यूज ऑलरेडी अच्छे मिले थे और अब फिल्म भी लोगों को पसंद आ रही है। इस फिल्म को 23 सितंबर के दिन रिलीज किया गया, जिस दिन इंडिया में नेशनल सिनेमा day भी सेलिब्रेट किया गया। इस दिन हर थिएटर में पचहत्तर रुपए में फिल्म देखी जा सकती थी। ये भी एक कारण है कि इस फिल्म को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने देखा और फिल्म को लेकर box office पर पहले दिन जो उम्मीद लगाई जा रही थी उससे काफ़ी अच्छा इस फिल्म ने परफॉर्म किया है। कहा जा रहा है कि चुप फिल्म ने अपने कॉस्ट का 35% जो है वो फिल्म के रिलीज के पहले ही दिन कमा लिया है। इस फिल्म को 10 करोड़ के बजट से बनाया गया था और फिल्म ने पहले ही दिन 3 करोड़ 20 लाख का collection कर लिया है। खैर, अभी सैटरडे और संडे बाकी है, लेकिन हाँ ये ज़रूर है कि सैटरडे और संडे को जो टिकट की रेट्स है वो नॉर्मल ही रहेंगी, वो पचहत्तर रुपये नहीं रहेगी। वैसे चुप को लेकर ट्रेड एक्सपर्ट्स और चुप के मेकर्स काफ़ी पॉजिटिव सोचकर बैठे हैं, क्योंकि फिल्म कम बजट से बनी है और अच्छा रिव्यू लोगों ने इस फिल्म को दिया है। आपको बता दें कि ये फिल्म एक ऐसे सनकी की कहानी है जो अपने आप को गुरुदत्त का शिष्य बताता है और उसे लगता है कि गुरुदत्त जो उसके मेंटोर थे उनके साथ बहुत गलत हुआ, उन्हें क्रिटिक्स ने उनका ड्यू क्रेडिट नहीं दिया, इसीलिए अब वो ऐसे क्रिटिक्स का खून करता है जो ज़बरदस्ती गलत रिव्यू देते हैं अच्छी फिल्मों को, सिर्फ और सिर्फ उस फिल्म के बिजनेस को ख़राब करने के लिए। जो क्रिटिक फिल्म को जितने स्टार देता है वो उतने ही स्टार मारने के बाद उसके सिर पर बनाता है अपनी छाप छोड़ने के रूप में। तो ये है कहानी इस फिल्म की। इस फिल्म में साइको का किरदार निभाते नजर आएंगे दिलकर सलमान। श्रेया धनवंतरी फिल्म में एक जर्नलिस्ट के किरदार में नजर आती है। पूजा भट्ट इस फिल्म में एक ऐसी लेडी का किरदार निभाती है जो बॉलीवुड को बहुत पसंद करती है, उन्हें नशा है बॉलीवुड इंडस्ट्री का। और Sunny Deol एक कॉप के रोल में नजर आएंगे। Sunny Deol के रोल को लोगों ने बहुत पसंद किया है। फिल्म के 1st day collections Ajay Devgan की रनवे और Shahid kapoor की जर्सी को पीछे छोड़ चुके हैं।